राहुल गांधी ने हर्याना में अपने चुनाफ प्रचार के दौरान बताया कि मैंने गाड़ी में जलेवी चखी और अपनी बहन प्रियंका को मैसेज भीजा कि आज मैंने जिन्दगी की सबसे अच्छी जलेवी खाई है। मैं तुम्हारे लिए भी जलेवी का एक दिबाला रहा हूँ। फिर मैंने दीपेंदर जी और बजरंग पुनिया जी से कहा कि ये जलेवी हिंदुस्तान समेट पूरी दुनिया में जानी चाहिए। अगर ये जलेवी देश और विदेश में जाएगी तो शायद इनकी दुका फैक्ट्री में बदल जाए और हजारों लोगों को काम मिल जाए। मगर नरेंद्र मोदी ने छोटे दुकानदारों को चक्रव्यू में फसा रखा है क्योंकि बैंक इन्हें लोन नहीं देगा लेकिन अडानी और अंबानी को लोन दे देगा। हाला ऐसे है कि आज हरियाना म पता लग जाएगी। सबसे पहले जैसे ही मैंने आज ये गाड़ी में जलेवी चक्की मैंने अपने बहन को सीधा मेसेज बेजा। मैंने का प्रियंका प्रियंका को जलेवी बहुत अच्छी लगती है। मुझे मुझे आम तोर से दूसरी मिटाई अच्छी लगती है। मगर जैसे मैंने ये जलेवी चक्की मैंने प्रियंका को सीधा मेसेज मारा मैं पढ़ लेता हूँ जो मेरे फोन पे है। मैंने कहा प्रियंका आज मैंने अपनी लाइफ में सबसे अच्छी जलेवी खाई है। कि मैंने अपनी जिंदगी में सबसे अच्छी जलेवी आज खाई है। मैं तुमारे लिए आज शाम एक डबबा लाने जा रहा हूँ। अब इसमें हर्याना के एक व्यक्ति का खून पसीना है पुरा कॉंसेप्ट उन्हेंने बनाया सालों से ये काम कर रहे हैं होना क्या चाहिए जैसे मैंने आज दिपिंदर से गाड़ी में कहा पुनियाजी से गाड़ी में कहा होना क्या चाहिए कि ये जो आपकी जलेवी है पुरे हिंदुस्तान में जानी चाहिए और उसके बाद बाकी देशों में, अमरीका में, जापान में अलग-अलग रूप लेते हुए इसको दूसरे दूसरे देशों में जाना चाहिए आज इनकी दुकान में कितने लोग काम करते हैं? इनकी दुकान में कितने लोग काम करते हूं? मान लो इनकी दुकान में आज सो लोग काम करते हैं तो अगर इनकी जलेवी बाकी हिंदुस्तान में जाएगी बाकी दुनिया में जाएगी तो शायद उनकी फैक्टरी में एक दिन गस हजार, बीस हजार, तीस हजार, पचास हजार लोग काम कर सकें मगर उनको नरेंद्र मोधी जी ने चक्रव्यू में फ़सा रखता है जैसे यहाँ पे महभारत में कुरुक्षेत्र में अभिमन्यू को फ़साया गया था वेसे ही इन्ही को मतुराम जी को चक्रव्यू में फ़साया गया है कैसे फ़साया सबसे पहले नोट बंदी उसके बाद गलत जी एस्टी उसके बाद अरब पतियों को दो तीन अरब पतियों को बैंक का सारा का सारा पैसा पकड़ा दिया अगर आप इनसे जाके पूछेंगे कि भाईया बैंक से आप पैसा मांग सकते हो लोन ले सकते हो और मशूर आदमी हैं अगर आप इनसे पूछोई हुए ये कहेंगे नहीं भाईया बैंक हमें गर्जा नहीं देगा बैंक तो हिंदुस्तान में आज अदानी और अंबानी को ही पैसा दे सकता है वहानी बात रुकती इनको फिरोती को कॉल आती है बाहर देश से कॉल आती है एक्स्टोर्शन किया जाता है पाच लाग दस लाग रुपे मांगे जाते हैं दराया जाता है धमकाया जाता है और ये सिर्फ एक आदमी के साथ नहीं हो रहा है ये हजारों लाकों लोगों के साथ हर्याना में किया जा रहा है